दोस्तों, आज मैं शेयर करूंगा adenium फ्लावर प्लांट की seedlings कैसे ग्रो करें। 100% आपके adenium सीड्स ग्रो होंगे, जर्मिनेट होंगे। आप ये प्रोसेस को फॉलो करें। मैंने कई बार आप लोगों को वीडियो दिया है, लेकिन लास्ट टाइम भी आप लोगों ने काफ़ी अच्छा से नहीं देखा था। इसके ऊपर से मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो डाला था, शॉर्ट्स वीडियो तो बहुत अच्छा से देखा था, लेकिन जो लॉन्ग वीडियो था, लॉन्ग वीडियो काफ़ी अच्छा से नहीं देखा था। इनकेस अगर आप adenium फ्लावर प्लांट की seedlings ग्रो करना चाहते हो तो काइंडली इस वीडियो को देखिए और आपको 100% फायदा मिलेगा। चलिए आप देख लेते हैं adenium seedlings ग्रो करने के लिए हमको क्या-क्या चाहिए है और इसका जो प्रोसेस है, प्रोसेस क्या है। देखिए, मैं हमेशा adenium फ्लावर प्लांट कोकोपीट में ही ग्रो करते हैं और हमको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। साथ में आपको सीड्स भी अच्छे क्वालिटी की ही लेना है, तभी जाके आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा और नहीं तो रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं मिलेगा। देखिए, मैंने कुछ कोकोपीट ले लिए हैं और कैसे लिया है और क्या करेंगे सब कुछ आप लोगों को बताते हैं। आप लोग काइंडली आखिरी तक बने रहिएगा। ये जो कोकोपीट है, देखिए, आप एक पॉट ले लेंगे, जैसा भी पॉट है। मैंने एक हैंगिंग पॉट लिए हैं, देखिए, और इसमें कोकोपीट को अच्छा से वॉश कर लिया। वॉश करने के बाद ये जो कोकोपीट है ये गीली है, देखिए आप लोग देख पा रहे हैं गीली है, ऐसा गीली होना चाहिए। वॉश करने के बाद इसके बाद आप कोकोपीट ऐसे भर लेंगे, कुछ नहीं ऐड करेंगे इसके साथ, ओनली फॉर कोकोपीट हमने ले लिए हैं ये पॉट में। और इसके बाद इसके ऊपर से हमको क्या करना है, कुछ सीड्स धीरे धीरे करके जमा देंगे अच्छा से, ताकि अच्छे लगे। न्यू न्यू प्लांट आएंगे और प्लांट भी बिल्कुल लाइन से आएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा। मेरे पास जो शीट्स है ये देखिए, ये शीट्स काफ़ी अच्छे शीट्स है, ये देखिए काफ़ी अच्छे शीट्स है। और ये शीट्स मेरे प्लांट के ही ये शीट्स है, देखिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऐसे करके हमको रखना है, ये देखिए वन रखे हैं, ऐसे एक एक करके आप सजा के रखिए।
ये जो शीट्स है हमने अभी लिए हैं, ये शीट्स को मैंने अभी पानी में फुलाया नहीं है। आप लोग अगर चाहते हो दो घंटा के लिए आप लोग पानी में फूलने के लिए डाल सकते हो। दो घंटे के लिए आप लोग पानी में फूलने के लिए डाल सकते हो। इसके बाद आप जर्मिनेशन के लिए ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस कर सकते हो। देख, इसके बाद हम क्या करेंगे, कुछ कोकोपीट ले लेंगे जो कि कुछ ड्राई फॉर्म में होगा। ड्राई फॉर्म में हम क्यों लेंगे, इसके ऊपर से हमको कवर करना है, देखिए मतलब ढक देना है। जो शीट्स है शीट्स को हम ढक देंगे। एक लेयर, आधा इंच की एक लेयर हम डाल देंगे इसके ऊपर से। ड्राई मीन्स ये भी धुला हुआ है, धोने के बाद हल्का सा ड्राई हो चुके हैं। अभी मैंने इसको गीली नहीं किए हैं, ये डाल दिए हैं देखिए। इसके बाद इसको आराम से ऐसे करके हाथों की हेल्प से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए हो चुके हैं। इसके बाद हमको पानी डाल देना है इसमें, थोड़ा सा अच्छा से पानी डालेंगे। काइंडली आप लोग पानी स्प्रेयर से डालें, मेरे पास अभी स्प्रेयर नहीं है तो मैं एक, ये देखिए ये प्लेट यहाँ पर रख लेंगे और इसके ऊपर पानी डालेंगे। इसमें क्या होगा, पानी सभी जगह पर फैल जाएंगे। ये देखिए थोड़ा सा इधर डाल दिए, थोड़ा सा इधर डाल देते हैं ऐसे करके। इसमें हमारा जो कोकोपीट है, कोकोपीट जहाँ की तहाँ बना रहेगा, इधर उधर नहीं जाएंगे। और नहीं तो ऐसे हाथ के ऊपर पानी डाल के भी आप ऐसे डाल सकते हैं। बहुत अच्छा से पानी डाल देंगे। आप बोलेंगे बीच में पानी नहीं गए तो बीच में भी पानी चला जाएगा, ये देखिए। और नहीं तो स्प्रेयर से डालिए। It means नीचे की जो शीट्स है, शीट्स देखे ना आपको। हमने पानी डाल दिए हैं। अब इसको रखना कहाँ है, इसको आपको रखना पड़ेगा रूम टेम्परेचर में और इसको कवर कर देंगे। ये देखिए इसको ढक देंगे, ऐसे करके इसको ढक के रखेंगे। कहाँ पर रखेंगे, रूम टेम्परेचर में।
छः दिन बाद इसको देखना है हमको कि हमारे सीड जर्मिनेशन हुआ है क्या नहीं है। ठीक छः दिन बाद, चलिए छः दिन बाद मिलते हैं। दोस्तों आज सिक्स डे, इट मीन्स छः दिन हो चुके हैं। चलिए देखते हैं अभी adenium फ्लावर प्लांट की seedlings कैसा हुआ है। छः दिन बाद जो भी रिजल्ट आएगा आप लोग देख पाएंगे। वाओ अमेजिंग, ये देखिए छः दिन में ही इतने अच्छा से जर्मिनेशन हो चुके हैं। काइंडली ध्यान रखिएगा, आप लोग कभी भी seedlings लगाएंगे, ग्रो करेंगे तो आप छः दिन से पहले कभी भी इसके ऊपर जो कवर करेंगे वो कवर को अलग नहीं करेंगे। छः दिन बाद का जो रिजल्ट है देखिए, आप लोग हो सकते हैं सोचेंगे कि और भी सीड्स था इसके साथ साथ और पूरा जर्मिनेशन नहीं हुआ है। दोस्तों पूरा सीड्स जर्मिनेट हो जाएगा। मैं एक एक करके आप लोगों को दिखाता हूँ क्या होता है। कभी कभी पूरे सीड्स एक साथ जर्मिनेट नहीं होता है, कुछ आगे पीछे भी होते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये सीड्स भी जर्मिनेट हो चुके हैं, ये बाहर नहीं आ पाया है। ये देखिए, तो ऐसे करके जितने भी सीड्स होंगे ऑलमोस्ट 90% सीड्स इसमें जर्मिनेट हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, इसको देख पा रहे हैं आप लोग। तो ऐसे करके जितने भी सीड्स थे, ये देखिए यहाँ पर सभी सीड्स, ये देखिए यहाँ पर भी है, ये सीड्स भी देखिए ये जर्मिनेट हो चुके हैं, ये आप लोग देख पा रहे हैं। तो ऐसे करके जितने भी सीड्स होंगे देखिए 90% और अबव 90% सीड्स भी हो सकते हैं जर्मिनेट हो जाए। देखिए सभी जगह की सीड्स जर्मिनेट हो चुके हैं। अभी इसको और कवर करके हम नहीं रखेंगे, क्योंकि अभी हम अगर कवर करके रखेंगे तो ये जितने भी प्लांट निकल के आए हैं, बड़े हो चुके हैं, ये सब खराब हो जाएगा, गल जाएगा। अभी हम कवर नहीं करेंगे, एज इट इज रखेंगे। और अभी भी आपको रूम टेम्परेचर में ही रखना है, क्योंकि अभी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, 44 डिग्री टेम्परेचर है, 45 डिग्री टेम्परेचर है, इट मीन्स अबव 42 डिग्री टेम्परेचर है। तो अभी भी आप रूम टेम्परेचर में ही रखें, ऐसी जगह पर रखें जहां पर लाइट हो, लाइट रहे या सनलाइट आधा घंटे के लिए, एक घंटे के लिए आता हो, ऐसी प्लेस पे रखें, आपके adenium फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा होगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.